हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे जीके के टॉप टेन क्वेश्चंस के विषय में, जो कि प्रमुख पुस्तकों एवं उनके लेखकों से संबंधित क्वेश्चंस होंगे। सो फ्रेंड्स, वीडियो को लास्ट तक देखेगा, लास्ट में आपको कमेंट करके बताना है कि आपके दस में से कितने क्वेश्चन सही निकले। इसके साथ यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी कृति कालिदास की है? कौन सी रचना कालिदास की है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है मालविकाग्निमित्रम, किरातार्जुनीयम, दस कुमार चैतम, मृच्छकटिकम। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कौन सी कृति कालिदास की है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सी होता है ऑप्शन नंबर फर्स्ट मालविकाग्निमित्रम, यानी कि कालिदास की इसमें से कृति है मालविकाग्निमित्रम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा है? आपके ऑप्शन है बाणभट्ट, चंदबरदाई, हर्षेण, कालिदास। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि कुमार संभवम महाकाव्य किस कवि ने लिखा है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से ऑप्शन नंबर फोर कालिदास, यानी कि कुमार संभवम महाकाव्य कालिदास द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन है? आपके ऑप्शन है कालिदास, हर्षेण, रविकीर्ति, अज्ञात। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति का लेखक कौन है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर सेकंड हर्षेण, यानी कि समुद्रगुप्त के प्रयाग प्रशस्ति का लेखक है हर्षेण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद एवं किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद के रूप में है? आपके ऑप्शन है नागसेन, नागार्जुन, नागभट्ट, कुमारिल भट्ट। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि मिलिंद पन्हो राजा मिलिंद और किस बौद्ध भिक्षु के मध्य संवाद की रचना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है option number first Nagasen. Next question है, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? यानी कि कौटिल्य का अर्थशास्त्र जो है वह किससे संबंधित है? आपके ऑप्शन है आर्थिक जीवन, राजनीतिक नीतियाँ, धार्मिक जीवन, सामाजिक जीवन। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर सेकंड राजनीतिक नीतियाँ, यानी कि कौटिल्य के अर्थशास्त्र में राजनीति के विषय में चर्चा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चरक संहिता की विषय वस्तु है, कौन सी विषय वस्तु है ये आपको बताना है। आपके ऑप्शन है राजनीति, औषधि, भवन निर्माण कला, भौतिकी। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि चरक संहिता की विषय वस्तु क्या है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन होता है ऑप्शन नंबर सेकंड औषधि, यानी कि चरक संहिता जो है वो चिकित्सा से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऋतुसंहार किसकी कृति है? आपके ऑप्शन है तुलसीदास, कबीरदास, कालिदास, सूरदास। तो ऋतुसंहार किसकी कृति है ये आपको बताना है। आपके पास चार ऑप्शन है। चलिए देखते हैं।
तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड कालिदास, यानी कि ऋतु संहार जो है वो कालिदास की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजतरंगिणी मूल रूप से किस भाषा में रचित है? आपके ऑप्शन है डोगरी, संस्कृत, हिंदी, पाली। तो राजतरंगिणी की भाषा क्या है ये आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर सेकेंड संस्कृत, यानी कि राजतरंगिणी संस्कृत भाषा में रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मालती माधव किसकी कृति है? आपके ऑप्शन है बाणभट्ट, हर्षवर्धन, भवभूति, शूद्रक। तो इसमें से आपको करेक्ट आंसर बताना है कि मालती माधव किसकी रचना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन से होता है ऑप्शन नंबर थर्ड भवभूत, यानी कि मालती माधव भवभूत की रचना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जातक कथाएं किसके जीवन पर आधारित हैं? आपके ऑप्शन है वैदिक ऋषि, जैन तीर्थंकर, बोधिसत्व, इनमें से कोई नहीं। तो जातक कथाएं किसके जीवन पर आधारित हैं ये आपको बताना है। तो चलिए देखते हैं। तो इसमें आपका ऑप्शन सही होता है ऑप्शन नंबर थर्ड बोधिसत्व, यानी कि जातक कथाएं बोधिसत्व के जीवन पर आधारित हैं। सो फ्रेंड्स, ये थे जीके के टॉप टेन क्वेश्चन जो कि आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं। अब फ्रेंड्स आपको कमेंट करके बताना है कि आपको 10 में से कितने क्वेश्चन आते थे, आपने कितने क्वेश्चन सही किए। इसके साथ यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दें। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.